हलो प्यारे बच्चों वेलकम तो हम पढ़ रहे थे हैं आई के सी नेमें क्लिचर ओफ एलकेंस तो हम एलकेंस की जब बात करते हैं तो हमें उसका जनरल फॉर्मुला पता होना चाहिए क्या होता है सी एन एच टू एन प्लस टू दिस इस जनरल फॉर्मुला ओफ एलकेंस ठीक है सी एन एस टू प्लस टू तो इसके अंदर क्या होता है की दीज अर्दा इस ट्रेट चैन हड्रोकार्बंस और दे सफिक्स आर यूज आई जैसे की मित्हें मित्हें प्रोपें ब्यूतें तो सफिक्स क्या का मिले तेम एन and carry a prefix indicating the number of carbon atoms present in the chain except from CH4 to C4H10 where the prefixes are derived from trivial name तो क्या होता है की जैसे अगर हमें आप देख रहे हो यांपर एक table तो क्या होता है जिसे CH4 है विखे क्या बूलेंगे methane, C2H6 ethane, C3H8 propane 4 carbon को butane 5 carbon को pentane 6 carbon को hexane 7 carbon को heptane 8 carbon को octane 9 को nonane 10 को decane 20 को क्या बोलते हैं? icosin 30 को बोलते हैं trico 10 इस तरीके से क्या होता है? सफिक्स काम मिल लेते हैं n किसके अंदर? जो की alkanes होते हैं और आपको वैसे 10 में पढ़ा होगा आपने CnH2n plus 2 इस जनरल फॉर्मूला ओफ alkane ठीक है? जैसे कि आप यहां पर देख रहे हो C2H6 आप देखो कि यहां पर C2H6 यह फॉर्मूला में fit होता है यह नहीं होता n की जगे अगर यहां पर 2 रखोगे आप तो 2 2 जब 4 4 plus 2 6 हो गया? C2H6 तो मतलब यह क्या हुआ? alkane हुआ इस फॉर्मूले को put कर रहा है ठीक है? इसे तरीके से बाकि जितने भी यह हैं सभी में आप देखोगे कि यह जो फॉर्मूला है वो इस फॉर्मूले के बेसिस पर है CnH2N plus 2 उसको follow कर रहा है इसलिए हम इंद को सब क्या बहलेंगे? alkane और इनके पीछे जो suffix लगाते हूँ क्या लगाते है? an इसके राद में आता है branched chain hydrocarbons branched chain hydrocarbons like this जैसे कि आप देख रहे हो chain hydrocarbon है और साथ में इसमें क्या हो रहे है? branching भी हो रही है इसे तरीके से ये भी एक क्या है? hydrocarbon है chain hydrocarbon और इहां पर क्या हो रहे है? इसमें branching हो रहे है इन्हें branched chain compound small chains of carbon atoms are attached at one or more carbon atoms of the parental chain small carbon chain are called alkyl groups तो जैसे आप यहां पर देख रहे हो कि ये जो chains हैं इन में जितने भी ये small निकले हुए है branch जो निकली हुई है इन्हें हम क्या बोलते है? alkyl groups क्या बोलते हैं? alkyl groups ठीक है? जैसे methyl, ethyl, propyl, butyl तो इस तरीके से ILE लग जाता है ठीक है? तो क्या होता है कि in order to name such compounds the names of alkyl group are prefixed to the name of parent alkyne तो जितने भी alkynes है ये parental alkyne है जिसके मैंने आपको बताया था कि सबस्वबर हम क्या करते है longest chain को select करते हैं और उसके साथ में क्या लगाते हैं? suffix लगाते हैं इसकी parental chain के साथ ठीक है? इसके बाद में अगर हम एक hydrogen निकालते हैं जिसके क्या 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 लाते हैं? substitutes जो की branching के form में अलग से जुरेवी होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? substitutes जिससे अगर आप देखते हो CH4 इसमें से अगर हम एक hydrogen अटा देते हैं क्या बन जाता है? CH3 तो इसको हम क्या बोलेंगे? methyl समझ में है? इसे तरीके से अगर CH3, CH3 है उसमें से भी अगर एक hydrogen अट जाता है तो उसके क्या बोलेंगे? methyl जिसे आप इस table के अंदर देख रहे हो क्या? जिसे यह है CH4 इसमें से एक hydrogen अटा दिया क्या बन गया? CH3 methyl C2H6 इसको हम क्या बोलते है? ethane 2 carbon है इसको क्या बोलेंगे? ethane और ethane में से जब एक hydrogen डिमूव कर दिया जाता है तो इसको हम बोलते है? ethyle ऐसी तरीके से C3H8 क्या कर लाता है? propane और इसमें से एक hydrogen जब बटा दिया जाता है तो क्या कर लाता है? propane C4H10 क्या कर लाता है? butane और इसमें से जब एक hydrogen को अलग कर दिया जाता है तो क्या कर लाता है? butane same thing C10H22 decane और इसमें से भी जब कभी hydrogen एक अटा दिया जाता है सबको समझ में यह क्या रहते हैं यह क्या रहते हैं अलग से निकले हुए होते हैं इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं सब्सक्राइब बोलते हैं और अलकाइल ग्रुप्स बोलते हैं सबको समझ में आया है तो कुछ रूल है जो कि हमें फॉलो करने होते हैं नमें क्लेचर के लिए सबसे पहले क्या करते हैं फॉर्स्ट ऑफ ओल लॉंगेस्ट कार्बन चेन इंदा मॉलेकुल इस हो गया सबको समझ में आया था देख रहे हों कि यह जो सेंदर कितने का ड्रुपन नाइन कार्बन सा अगर आम इसतरीके से सेटे यह और फिर ऐसे तो शिक्स सेवन और एट कितने कार्बन हुए ईट कार्बन होई तो कम है इसलिए सबसे पहले लॉंग स्जिफ पहलें को अ होते हैं उसके बाद में क्या करने होती है किंग करने होती है थैंसे करना होती है नम्दी आप in such a way that the branched carbon atoms get the lowest possible numbers मतलब कि हमें जो branching करने होती है वो branching हमें कहां से करने होती है जहां से कि जो derivative है जो कि branch carbon है उसको lowest number मिले वहाँ से हमें क्या करना होता है branching करना होती है जिसे अगर आप यह देखते हो कि यह carbon है और दूसरा है यह तो आप देखोगे कि सबसे पास कौन पढ़ता है यह carbon पढ़ रहा ठीक है इसलिए हम numbering कहां से शुरू करेंगे यहीं से शुरू करें होती है इसलिए हमें numbering कहां से करनी होती है जहां से कि branched carbon को lowest possible number मिले वहां से हमें क्या करनी शुरू करनी होती है इसके बाद में next आता है if different alkyl groups are present they are listed in alphabetical order मतलब कि यदि ऐसा होता है कि यह carbon second number पर है और यहां से यह carbon carbon भी second number पर ही हो ठीक है तो इस condition में क्या होगा कि इधर से numbering होगी या फिर इधर से numbering होगी तो हमें क्या करना होगा जो alphabetical पहले आता हो उसकी तरफ से में numbering करनी होगी तीक है जैसे कि अगर आप यहां पर देखते हो कि आप देख रहे हो कि यह carbon carbon six number के जुड़ा हुआ है अगर मैं इस carbon carbon को यहां पर add कर दो तीक है तो आप क्या देखोगे कि इधर से चलने पर इधर से चलने पर भी second number पर आ रहा है तो हमें क्या करना होगा यह देखना होगा कि जो इसका नाम जम लिखेंगे अलफ़ावाटिकल ली कौन पहले आएगा यह क्या एथाइल है दो carbon है इसलिए हम क्या बोलेंगे इसको इथाइल और one carbon हम क्या बोलेंगे methyl ओके तो जो यहां पर क्या हो रहा है अभी है अलफ़ावाटिकल ली इपहले आता है इथाइल का इपहले आएगा इसलिए हम क्या करेंगे पहले इथाइल को count करेंगे और इसलिए हमारी numbering अब जब शुरूओगी कि तो कहां से शुरूओगी इधर से one two three four five six seven eight nine ठीक है तो यह हमारी क्या हो जाएगी numbering हो जाएगी और इसके अंदर आप देखोगे कि second number के carbon पर तो क्या होगा इथाइल and eight number के carbon पर क्या होगा मिथाइल ठीक है तो इसका नाम चेंज हो जाएगा और क्या क्या लाएगा two ethyl eight methyl nonane ठीक है इस तरही किसे इसका nomenclature हो जाएगा तो आपको सबको समझ में आया यह चीज़े कि हमें क्या करना होगा सबसे पहले longest change लग करनी होगी इसके बाद में हमें सबस्चिटूट्स देखने होंगे इसके बाद में हमें देखना होगा कि जिसको सबसे lowest number मिले हमें उदर से ही numbering शुरू करनी है ठीक है इफ डिफ्रेंट अलकायल ग्रूप्स अप्रेजेंट यह लिस्टे इन अल्फबेटिकल ओर हो गया ती आपको सबको समझ में आ गया इसके राद में नेक्स आजाता है कि जैसे इफ टू और मोर इदेटिकल सबस्टिटूट्स ग्रूप्स अर प्रेजेंट देन देन नमब आपकेजेंगें जिसे कर गरलो मोर देन बन ऐलकायल ईल्कायल ग्रूप्स आटेज़ेंगे यार्यू उड्विफेक्स आज मैंके जिए 13 purpose सबसूब्स आप जैसे क्या होता है बड ओ कार्विए करिपन चेन और इस कर्वण चेन पर सखेंगर के कर तो मिथाल warm तो मिथाल जुड़े हुए है और फोर नंबर के कार्बन पर एक मिल जुड़ा हुआ है तो आप क्या देखते हो कि हो रहे हैं पर तो किसमें हो इए चाहे इधर से चलो चहें इधर से चलो कि दर से बीचलो जोनू इसलिए इसमें आपको कोई फरक नी पढ़ने वाला कि आप इधर से चलते हो या फिर इधर से चलते हो तो आप चाहिए इधर से भी कर सकते हो इधर से हमेः आप देखो की क्या लिखोगा है टू फोर डाई मिठायल पैन टैन्न में या क्योंकि टू नंबर कर नंबर के कारवन पर में चैनल की है इसलिए हम क्या बहुत लेंगे टू फोर डाई डाई का मतलब दो डाई निता मिठायल पैन्टेन पैंटेन ठीक है एलकेंस हैं क्योंकि यह इसलिए हम क्या वह लेंगे पैंटेन सेकिंड अगर इस तरह के का कोई कंपाउंड जिसके अंदर क्या होता है कि सकेंड नंबर कारवन पर दो मिथाल गूरूप जुड़ा हुए और एक फोर नंबर के कारवन पर मिथाल गूरूप ज सेकेंड नंबर पर है तो बोट ओफ साइट सेकेंड नंबर इसलिए आप किदर से भी कर सकते हो बट अब आपको यह देखना होगा कि जो दूसरा सब्स्टिचूट जुड़ा हुआ है उसे कौन सी नंबरिंग मिल रही है क्योंकि यह तो एक दूसरे से कैंसल हो गए चाहे काहा से कमरिंग मिल रही है जबकिक अगर आप इसको जब नंबर इन बोलेगे टो इस साइट से चलूगे और आप इसको जब नंबूर भोलोगे तो क्या वोलोगे 224 try methyl Pantane सब को समझ में आया क्या रोगे 22 के ये दो जुड़े हुए हैं दो नमबर के कारण पर इसलिए 22 एंड 4 नमबर के काणन पर जुड़ा हुआ है एक मित्थाइड तो 4 try methyl try का मतलब 3 इसलिए हम क्या बोलेंगे ट्राइं मिथाइल पैंटेन चिक है तो यह इसका क्या हो जाता है आई पिसी नमें क्लेच है इसके वाद में जो नेक्स्ट रूल आता है वो क्या है तो कैसे हम क्या रहेंगे कि हम किदा से चलें तो हम यह देखना होगा कि जो अल्फाबैटिकल ली पहले आता है हम उदर से नम्बरिंग स्टार्ट करते हैं जैसे कि अगर एक तरफ मिथाइल ग्रूप जुड़ा हुआ है तो हम नम्बरिंग कहां से शुरू करेंगे एथाइल से शुरू करेंगे क्योंकि यह में Iい से श्टार्ट होता है मिथाइल में से तक यह ऐसाएल पहले आता है इसलिए हम चुड़ा नम्बरिंग करेंगे तो पहले किसको लेंगे इताइल को लेंगे उसके बाद मेंmber मिथाइल के लिए करेंगे ओके तो यह आपको ज्यान रखन है कि अगर एक ही identical position पर दो अलग-अलग functional groups आ जाते हैं यह दो अलग-अलग substituents आ जाते हैं तो आपको क्या करना होगा जिसका नाम alphabetically पहले आता है उसकी चरफ से आपको numbering शुरू करनी होगी ठीक है यह आपको समझ में आया सभी को इसके राद में हम देखते हो कि the branched alkyl groups can be named by the following the above mentioned procedure carbon atom of a branch that attaches to the root alkane is number one मतलब क्या हुआ कि अगर कोई carbon chain इस तरह की की है जिसके अंदर की more than one branching हो रही है यह और भी ज्यादा branching हो रही है और हम हमें यह identify करने में भी थिक्कत अगर आती है कि हम किस carbon chain को parental chain बना है तो हमें क्या देखना होगा जो कि longest carbon chain होगी और जिसके अंदर more substitutes present होंगे more substitutes होंगे उसी carbon chain को हम select करेंगे लेकिन अगर ऐसा हो कि जो carbon chain हो बहुत ज़्यादा branched है तो फिर हम क्या करेंगे कि जो नई branch आ रही है उसको भी numbering देना शुरू कर देंगे ठीक है जैसे आप देख रहे हो कि यह भी यहां से branching हो रही है यानि कि यह किसी ने किसी carbon family से जुड़ा हुआ है ठीक है तो यह जो है मारा इसका तो नंब्रिग शुरू हो गया यहां से जहां से कि यह जुड़ा हुआ है ठीक है तो यह जुड़ा है तो यह जुदा है खिंग है कि यह जुड़ा है ठीक है while writing the trivial names of substituents अलप्रफटिकल order the prefixes iso-n-e-o are considered to be the part of the fundamental name of alkyl groups the prefixes secondary and tertiary are not considered to be the part of the fundamental name मतलब कियम secondary and tertiary को यूज में नहीं ले सकते as a fundamental name इसके बज़ाएं में क्या काम मिले ना iso and knee ठीक है in multi-substituted compound the following rules may also be remembered हमें जो rules है वो follow याद करने होंगे if there happens to be two chains of equal size then that chain is to be selected which contains more number of side chains तो ये rule आपको याद रखना होगा कि यदि a chain हो जो कि equal size की हो यानि कि मालो 8-8 carbon की ही दो chain अगर हो एक साथ तो फिर हमें कौनसी वाली chain select करने होगी इसे identify करने के लिए हमें क्या देखना होगा कि more number of side chains यानि कि उसके साथ जो substituents से जुड़े हुए है तो जिसके साथ जादा substituents से जुड़े हुए होगे यानि कि जिनकी जादा branching होगी होगी वो ही जादा क्या होगे उनको ही सबसे पहले numbering होगी ठीक है after selection of the chain numbering is to be done from the end closer to the substituents तो अगर ऐसा होता है कि two chains है equal size की है ठीक है तो हमें change select करने के लिए यह देखना होगा कि किसके अंदर सबसे जादा substituents जुड़े हुए है या किसके अंदर सबसे जादा branching हो रही है उसी का हमे parental chain के रूप में माना जाएगा जैसे कि example आप देखो इस तरह के कि अगर एक chain है तो आप देखोगे कि एक chain तो यह भी है one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine और एक chain यह भी ऐसी दी और एक chain यह भी ऐसी दी ठीक है इस condition में क्या होता है वह chain select करनी है जिससे कि substituents जादा से जादा जुड़े हुए है ठीक है तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कि लूंबरिंग हो रही है, वह कौन से chain की हो रही है इस वाले chain की numbering हो रही है ठीक है क्यों क्योंकि इस से जुड़ने वाले जो side chains है वो भी क्या है जादा है, एक इधा से जुड़ रहा है और यह बैसे जोड़ रहा है तीक है इसलिए हमने इस वाली चैनल को क्या किया है फाइंड आउट किया है अब इसके बाद में आपको नमबरिंग करनी है तो नमबरिंग करेंगे तो हमें नमबरिंग यहां से देनी होगी 1,2,3,4 ठीक है और जब हम नाम लिखेंगे तो हमें इस चैन का अलग से नाम लिखना होगा और उसके बाद में पैरेंटल चैन का नाम लिखना होगा सबको समझ में आया कि जो कभी भी ऐसी एक्स्ट्रा चैन वाली कोई चैन हो ठीक ह हमें क्या करना होगा जिसके अंदर मोर सब्स्ट्ट्ट्टेट्स जुड़े हो यानि कि मोर ब्रांचिंग हो रही हो हमें उसी को फॉलो करना होगा उसको पैरेंटल चैन मानना होगा बाकी जितनी भी जुड़ी हुई है उन्हें हमें सबको क्या मानना होगा तिक आप नाम देखो क्या होगा 5 यह 5 नंबर का कारवन है और 5 नंबर के कारवन से जुड़ा हुआ है complete तो कौन जुड़ा हुआ है उसके लिए आप क्या लिखोगे bracket में 2-1 यह क्या हो गया 2-2-1-1-1-1-1-2-1-2-1-2-1-1-1-2-2-1-3-2-1-1-2-1-2-2-1-3-1-2-2-1-2-1- आप देखो कि 3-3 carbon पर 2 CS3 गुरूप जुड़े हैं इसलिए क्या बोलेंगे 3-3-diamethyl-decan क्यों क्यों क्योंकि 10 carbon की chain है इसलिए क्या बोलेंगे deccan सबको समझ में nomenclature किस तरीके से करना है ठीक है इसका नाम यह नहीं होगा 5-2-2-diamethyl-butyl-3-ethyl-decan ठीक है इसका नाम होगा यह 5-2-ethyl-butyl-3-3-diamethyl-decan सबको समझ में आया नाम यह इसका नोमेंट लेचर होगा तो आपको यहां तक सबको बच्चों को पढ़ना है अपने बुक्स के अंदर से भी आप और पक्ट्रिस कर सकते हों कि आगे का वीडियो में कर नगो we को फेयुत थांक हो यहप दिसन सकते हों